अस्सलाम वालेकुम, कैसे हो आप सब? अल्हम्दुलिल्लाह मैं एकदम ठीक हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आप सब भी एकदम ठीक होंगे। तो पहले तो पिटारा तेरे ऊपर लख दी लानत है, तू बता रही है देखो आज मेरे हस्बैंड इधर नाश्ता कर रहे हैं, क्या हुआ वहाँ पे नाश्ता नहीं किए? वो क्या बोल रहा है, गैस ख़त्म हो गई है ना, गैस ख़त्म हो गई मतलब पिटारा कि जब मजबूरी आई गैस ख़त्म हुई तब आके वो तेरे पास में नाश्ता कर रहा है, फिर भी वो आके नॉर्मली नाश्ता नहीं कर रहा है, गैस ख़त्म हुई तब कर रहा है। और एक बात बता घोंचू गधेड़े काले बैगन सुअर, तू तो आ गया यहाँ पे नाश्ता करने के लिए, गैस ख़त्म हो गई बोल के, तो कौसर ने क्या खाई? बच्चे का दूध कैसे गर्म हुआ, खाना कैसे बना वहाँ पे? गैस ख़त्म हो गई तू यहाँ पे आ गया ठूसने के लिए। मेरे हिसाब से तो इसको चाहिए था ये होटल से लेता जाता, कौसर के साथ में बैठ के खाता। मतलब कि अगर ये यहाँ पे खाने के लिए आ गया है तो इसका मतलब है कौसर को फिर नाश्ता नहीं मिला होगा। अब इतना तो अच्छा है नहीं कि नाश्ता लेके आएगा कौसर को दे देगा और ख़ुद इधर खाने आ जाएगा, इतना अच्छा तो नहीं है। तो यहाँ पे आप लोग देख लो कि वहाँ पे गैस अगर रहेंगी ना तो गोंचू रोज ड्यूटी बजाने के लिए उधर जाता है, ड्यूटी मतलब कौसर बजाती है, रोज इसको नाश्ता करवाती है। जब वहाँ पे गैस ख़त्म हुआ तो ये मोटी पांडी शाम के टाइम पे इसको नाश्ता करवा रही है और बोल रही है कि देखो मेरे हस्बैंड आ गए यहाँ पे नाश्ता करने। लग दी लानत पिटारा तेरे ऊपर, जाहिल गवार औरत। और कौसर का क्या हुआ वो नहीं बताई पिटारा कि वो कहाँ पे नाश्ता की, जरा घड़ी में टाइम भी दिखा दिया कर कितने बज रहे होते हैं जब गोचू नाश्ता कर रहा है। और नाश्ता बता भी कैसे रही है, हमने लस्सी बना दी, हमने ये बना दिए, तू बनाएंगी और दिखाएंगी नहीं, बैठे बैठे तू वहीं पे खाने ठूसने वाली काम चोर औरत। जब तू कोई काम नहीं करती है ना तो तू वहाँ पे हम हम करती है ताकि क्रेडिट तू भी ले सके, इतनी बड़ी तू काम चोर है। इसने अगले सीन में दिखाई कि हम वहाँ पे नाश्ता ख़त्म कर रहे थे और वहाँ पे बच्चे ने, इसकी आयत ने अलमारी से कपड़े खुद ही निकाल लिए कपड़े चेंज करने के लिए। सोचो कितनी कामोटी औरत है ये, कितना बच्चों का ख्याल रखती है, कितने काम करती है ना, कि बच्चों को पूरा यकीन है कि ये ना कपड़े निकाल के देंगी, ना ये तैयार करेंगी, ना ये नहलाएंगी धुलाएंगी। तो पहले तो चलो अनीता थी, रमज़ान था, तो सब मिल के बच्चों को भी संभाल लेते थे, लेकिन अब वो दोनों ही हैं जो बच्चियां हैं, तो वो घर संभाले या इसके बच्चे संभाले। तो अब इसके बच्चे खुद ही काम कर ले रहे, तो ये बात तो कर ही लेती थी, अब आयत भी सीख गई। वाह पिटारा तेरे ऊपर तो सच्ची में लानत है। और बेचारी आयत खुद से कपड़े तो चेंज कर ली, बाल बनाने तो उसको आएंगे नहीं, तो बाल उसके वैसे के वैसे ही थे, पूरे झिपोटे थे। और बोल रही है तैयार हो गई मेरी बेटी।
काम चोर पौधों में पानी डाल के दिखा रही है। किसी को कैमरा दी है कि देखो मैं बहुत बड़ा पहाड़ तोड़ रही हूँ तो कैप्चर करो, और फिर बाद में बता रही है हमने पूरी बैल्कनी धोई थी, फिर ये हटाए थे वो हटाए थे, हमने हमने पिटारा तू करती और कैमरे में ना लेती, हो ही नहीं सकता है। तू खाली पानी दे रही है पौधों में तो तू वो शूट कर रही है, तू बैल्कनी धोती और वो शूट ना करती। ये हम हम है ना बोल के क्रेडिट लेना ना छोड़ दे कामचोर औरत। वो तो रमजान गया है ना तो अब गोंचू बना है माली, पहले सिर्फ ड्राइवर था, अब ड्राइवर माली सब है। अब अन्नू जाएंगी तो फिर ये, अ, आया मौसी भी बन जाएगा, वो तो आई आया मौसी, फिर वो, अ, क्या बोलते हैं अनीता भी बन जाएगा ना। फिर बाद में वो पूरे घर का टाइ-, काम पहले के जैसा करेगा और तू मोटी संडी टांग उठा के सोते रहना पूरा दिन। और उठने के बाद में बोलना हमने ये कर दिया है, हमने वो कर दिया है, है ना। खाने का बर्तन खोलती है, आज हमारे घर में ये बना है, ये कर दिया है, ये हमने कर दिया है। अरे बैठ काम चोर, इतना सारा मु-, मेकअप ठूस के, इतना सारा फिल्टर लगा के बैठी है। बोल रही है आज Babar के इधर हमारी दावत है तो हम पहाड़ी पे जा रहे हैं, काली पहाड़ी पे तो इन लोगों का पता नहीं अब क्या है, तो वहाँ पे जा रहे हैं, डा-, Babar ने हमें इनवाइट किया है तो हम लोग वहाँ जा रहे हैं। अब भी नमाज अदा करके बैठी हूँ, अब भी नमाज अदा करके बैठी है पिटारा। और मैंने बोली ना ये शाम को सो के उठी है, देख लो। बोल रही है हमने रूटीन बनाई है शाम को पौधों में पानी डालने की। वही तो मैं बोली पिटारा वो नाश्ता कैसे कर रहा है तेरे घर पे, शाम को नाश्ता नसीब हुआ। वो घोंचू की भी ना यही औकात है, बराबर उसको तू मिली है, शाम को नाश्ता करवा रही है और बेशरम की तरह तेरे पीछे पीछे दुम छल्ला बन के घूमते रहता है गधा। और पिटारा नमाज अदा कर ली हूँ, नमाज अदा कर ली हूँ, झूठ बोलने की ना जरूरत नहीं है। पहले तू मेकअप कर ले, बाद में तू नमाजें अदा करना, झूठी मक्कार औरत। थोबड़े पे कैमरा डाली है तो साफ नजर आ रहा है कि अभी अभी सो के उठी है, ये एक आध दो घंटा हुआ होगा इसको सो के उठ के, और बोल रही है नमाज अदा की हूँ। मतलब पूरे दिन की नमाज खा के शाम को तू नमाज अदा की है, कोई नमाज नहीं अदा की है, झूठी है मक्कार तू एक नंबर की। नमाज पढ़ने तक के नहीं आती है इसको, सिर्फ बातें करने के लिए दे दो बड़ी बड़ी। उस दिन कुरान शरीफ दिखा रही थी, मायने से पढ़ूंगी, क्या हो गया, खत्म हो गया, पढ़ ली, पता चल गया मायने में क्या पढ़ने का है, झूठी कहीं की। और बेचारी को व्यूज नहीं आ रहे है ना, वो जो बाबरी है इसको भी व्यूज नहीं आ रहे है चेंडी वाले को, इसके लिए मिलके ये ड्रामे करने का कि पार्टी कर रहे हैं, ये कर रहे हैं, काली पहाड़ी पे जा रहे हैं, इसीलिए तो बुलाई है ना उसको ये सब काला कांडी करने। मैं तो बोलती हूँ ना अब सुमेरा भी आ जाए रोते रोते कि मेरे हस्बैंड के साथ भी चार घंटे निकाल ली, तब इन लोग को समझ में आएगा यहाँ पे आने का नुकसान कितना हुआ है।
और ये Babar बेशरम कामचोर, काम धंधे कर, क्या उसके पीछे पीछे दुम के जैसा पड़ा है और आगे मुंह उठा के इधर पे बदनाम होने के लिए। और देखो ये औरत को इतना होश नहीं रहता है कि कौन सी चीजें कहाँ पे होती है। शैम्पू दिखा रही है कि मैं वो दिन शैम्पू लेकर आई थी, ये मिल नहीं रहा था, मैंने दो बार निकाल के रखी, मिल नहीं रहा था। और आज इतने सच भी बोली दी कि यहाँ पे ये इनका काम है, या तो हलीमा का काम है या अन्नू का काम है। लोग आते हैं साफ सफाई करने के लिए, बेड पे कुछ भी पड़ा रहता है तो सब कुछ है ना पैक वैक करके रख देते, मतलब कि इसका बेड तलक के उन लोग साफ करते हैं। सोचो ये औरत एक गिलास पानी तलक के अपने हाथ से लेके नहीं पीती है, इसका बेड तलक के उन लोग से साफ करवाती है। सोचो घर के सामान, घर की जरूरी चीजें, वो सब कुछ का जिम्मेदारी उसने दूसरों पे दे के रखी है। और फिर बोलती है कि मैं सीसीटीवी लगाई हूँ, मैं देखूं कौन क्या कर रहा है, मुझे पता ही नहीं चलता है कि कौन कर क्या रहा है। अरे पिटारा, तू इतनी गैर जिम्मेदार औरत है ना कि तेरे से है ना कभी भी नहीं हो पाएगा। तू सीसीटीवी ना अपनी आंखों के अंदर भी लगा लेंगी ना तो भी तू घर का और कोई चीज का ध्यान नहीं रख सकती है। तू इतनी काम चोर औरत है। बस तेरे को दे दो कि होटलों में जाए, मुंह काला करे, मेकअप कर करके बिना अबाए के पूरे इस्लामाबाद में ना तू दंदनाती फिरे, बस तेरे को इतना ही चाहिए। घर में क्या हो रहा है, क्या नहीं हो रहा है, क्या पक रहा है, बच्चे क्या खा रहे, कब सो रहे, तेरे को कोई लेना देना नहीं है कामचोर। और जो ये शैम्पू दिखा रही है, उन सब प्रोडक्टों को, जो जो प्रोडक्टों को बायकॉट किया जा रहा है, ये उन्हीं प्रोडक्टों को है ना जानबूझ के हाईलाइट करती है, उनका प्रमोशन करती है। और ये जानबूझ के ये सब करके है ना दिखा रही है कि मैं है ना उन लोगों के साथ हूँ जो लोग है ना गलत कर रहे हैं, और जो लोगों के साथ में गलत हो रहा है ना मैं उनकी दुश्मन हूँ, मैं उनकी एंटी हूँ, है ना। ये दिखाने की कोशिश कर रही है ना तू घटिया औरत। मतलब तेरे को शर्म आ रही है इस चीज का प्रमोशन करते हुए, लानती किरदार। जो जो ब्रांड को है ना लोग बायकॉट कर रहे हैं, वो उन सब ब्रांडों को दिखाती है, उनका प्रमोशन करती है। समझ आ रही है ये औरत क्या है, क्या कर रही है ये औरत? इस्लाम को गंदा करना, डिफेम करना, अपने पाकिस्तान को डिफेम करने की कोशिश करना, यहाँ के लोग गंदे हैं ये सब बताना, और फिर ऐसे प्रोडक्ट को प्रमोट करना जिसको हर एक बंदा आज के टाइम पे बायकॉट कर रहा है, उसका ये प्रमोशन कर रही है। ये एंटी मुस्लिम हो गई है। और बोलना नहीं चाहती थी मैं, लेकिन जितनी इसकी हरकतें हैं ना वो यही साबित कर रही है। और इंशाअल्लाह पिटारा तू भुगतेंगी, ये जो तू गंद कर रही है ना जानबूझ के, तू भुगतेंगी किस तरह से ना वो देखना खाली।
फिल्टर देखो इसके मुंह पे, या अल्लाह इतना फिल्टर लगाती है ये औरत। इसकी नाक, इसकी आँख कहाँ पे है कुछ पता ही नहीं चलता, इतना फिल्टर लगाती है। और क्या बोल रही है तू मुस्तफ़ा के लिए कि इसको समझाओ कैसे टाइम पे नहाने का, कैसे उठने का, कैसे क्या करने का। पहले तू तो सीख ले पिटारा। हाँ बोल रही है टाइम पे नहाना धोना उठना सोना, इसको समझाओ। ये है ना जैसे जैसे बड़ा हो रहा है ना वैसे वैसे सुनता नहीं है। लेजी रहते हैं लड़के, लड़कियां एक्टिव रहती है लेकिन लड़के लेजी रहते हैं। वाह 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 पिटारा, क्या डायलॉग मारी है, वाह। लड़कियां एक्टिव रहती है, वो तू दिखा रही है ना तू कितनी एक्टिव है। तू खुद जब पूरा दिन सोते पड़े रहेंगी टांगे उठा उठा के, तो बच्चे कहाँ से उठेंगे? हाँ तो खुद जब बच्चों को सिखाएंगी कि बहुत पैसे पढ़ाई लिखाई की जरूरत नहीं है, तो खुद बच्चों को स्कूल से निकलवा लेंगी। उसके बाद में तू सोचेंगी कि बच्चे बड़े ही तेरे ये बने, अच्छे इंसान बने। तो ऐसा तो नहीं होगा पिटारा, जो तू दिखा रही है बच्चों को, जो तू सिखा रही है, बच्चे वही करेंगे ना। और फिर तू ये देख, ये काम किसका होता है? माँ का होता है। बच्चों को सुबह जल्दी उठाना, सुलाना, खिलाना पिलाना, उनके अंदर तरबियत डालना बाप का नहीं होता है। तो कोई जिम्मेदारी नहीं लेती है। और ये वाली बात भी तू उसको बोल रही है कि तुम समझाओ मुस्तफ़ा को। वाह पिटारा, तू कुछ मत कर, तू खाली खा ठूस और दंदनाती हुई ना पूरे इस्लामाबाद में खाली भटक फिर, बस तू इतना ही कर। और तू क्या सोच रही है कि तू ये जिम्मेदारी गोंचू को दे देंगी तो तू बच जाएंगी पिटारा? नहीं, तूने जो इतने सारों का दिल दुखाई है, रुलाई है, उनके घर खराब की है, तूने तेरी माँ के साथ जो गेम खेली है, उसको इतनी गालियां खिलवाई है, जो आज तलक के भी गाली पड़ रही है और इंशाल्लाह आगे भी पड़ती रहेंगी। क्यों? क्योंकि वो तेरे ऐसी घटिया औरत का साथ दे रही है ना आज भी, भले ही ब्लैकमेल होके लेकिन दे रही है। तो वो ऐसी गालियां खाते रहेंगी तो तेरी माँ के दिल से तो निकलेंगी ना तेरे लिए, तो वो कहीं ना कहीं लगेंगी तो लगेंगी, तो तू भरेंगी किसमें? अपनी औलाद में। जैसे तूने अपनी माँ के साथ, अपने खानदान वालों के साथ और दुनिया वालों के साथ की है ना, तो उसका है ना बदला अल्लाह तेरी औलादों में से तेरे साथ में निकालेगा। और ये देख लेना हो के रहेगा। यही औलादे तेरे को ना झिपोटे पकड़ के घर से बाहर निकाल के फेंकी ना तो बोलना। इस वीडियो का सबसे बड़ा जोक कि लड़का तुम संभालो, लड़कियां मैं संभालूंगी। पूरे वीडियो का क्या बल्कि इसकी जिंदगी का सबसे बड़ा जोक है, तू लड़कियां संभालेंगी। वाह पिटारा वाह, अगर लड़कियां तूने संभाली ना तो दूसरी पिटारा बनेंगी वो। रहने दे घोंचू, जो तीनों बच्चे संभाल रहे ना वही ठीक है, तू तो रहने ही दे। तेरी राज में तो बच्चियां झिपोटी पड़ी रहती है, फटे हुए कपड़े पहनी रहती है, नहाई धोई नहीं नजर आती है, स्कूलें छुटी हुई है, वो तेरी राज में ही हो रहा है पिटारा। आयत तो तूने अभी छुड़ाई है।
तैयबा के टाइम पे तो इसने गोंचू के ऊपर नाम डाल दी थी ना, लेकिन आयत की स्कूल कौन छुड़ाया? तैयबा की भी इसने छुड़ाई थी, आयत की भी इसने छुड़ाई। और आके अच्छी बनने की कोशिश करती है और बोल रही है बेटियों की जिम्मेदारी मैं लूंगी। पहले यारों के पास घूमने से तो फुर्सत ले ले, टांगे उठा के जो सोते पड़े रहती है, सो के तो उठ जा, फिर बेटियों की जिम्मेदारी निभाना, घटिया औरत। और इतनी जाहिल गवार, क्या बोलूं ये औरत को, इतनी जाहिल है। क्या बोल रही है, चांद देखो चांद, पहली का चांद देख के दुआ मांगते हैं, पहली का चांद है। अरे गवार औरत, तुझे पता भी है पहली का चांद कब हुआ कब नहीं हुआ, जो तू बोल रही है कि पहली का चांद देख के दुआ मांगते हैं। शर्म कर शर्म पिटारा, तेरे को तो इतना भी नहीं पता होता है। आई बड़ी तू कुरान शरीफ के मायने पढ़ने वाली। और दुआ मांगने के लिए ना इन लोगों को सिर्फ चांद, बारिश, यही सब चीजें नजर आती है, जहाँ नमाज, कुरान शरीफ, वो सब चीजें नजर नहीं आती है। और दुआ में भी मांग क्या रही है, बिजनेस में इजाफा हो, बिजनेस अच्छे से चले और पैसे आए और घर हो जाए और ये वो। अरे बस कर दे पिटारा, इतना तो दे दिया है तेरे को ऊपर वाले ने, फिर भी तेरी है कि नियत ही नहीं भर रही है, इतनी तू बेशरम औरत है। और बिजनेस पहले शुरू तो कर ले, फिर कामयाबी मांगना, जैसी नियत वैसी बरकत। लिख के देती हूँ, कोई बिजनेस नहीं कर पाएंगी तू, ये वाला तो बिल्कुल नहीं जो तूने अभी सोची है। हाँ एक बिजनेस तेरा चल रहा है कराची में, वो जो गाड़ियां रेंट पे तेरी चल रही है ना, वो बिजनेस तेरा बहुत अच्छा चल रहा है। जितने तू घर ले लेके रेंट पे दिए उनके पैसे आ रहे हैं, वो बिजनेस तेरा अच्छा चल रहा है। बाकी जो बिजनेस के लिए तू दुआ मांग रही है ना, वो नहीं चलेगा। और जिस जगह पे लोग गए ना पार्टी करने के लिए, वहां पे पिटारा ने है ना प्लॉट लिए, जो मैं इतने दिन से बता रही हूँ ना कि इसने एक और प्रॉपर्टी लिए, प्रॉपर्टी लिए, तो इसने वहां पे प्लॉट खरीदी है, जो कि गलती से इसके मुंह से निकल भी गया कि यहाँ पे बहुत सारे प्लॉट है, कुछ बिके है कुछ बाकी है। इसको कैसे पता बिके है और बाकी है? क्योंकि ये जाके ले ही है वहां पे, इसको सब पता है वहां का। और ऐसे ही तो पता नहीं होता है इसको, ये तो पता नहीं होता है कि घर का शैम्पू कहाँ रखा हुआ है, प्लॉट का इसको पता है। तो आप लोग खुद समझ जाओ कि लेने गई थी तभी तो इसको पता है ना। और पता नहीं है मुझे कि ये बताएंगी या नहीं बताएंगी, मुझे तो नहीं लगता ये बताएंगी कि इसने एक और प्लॉट ले ली। वाह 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 वाह, क्या डायन है, क्या डायन औरत है। बोल रही है आपको लोगों ने कमेंट किए, इसको लोगों ने कमेंट किए कि आपको कल ऐसा नहीं बोलना चाहिए था कि मेरा दिल नहीं हो रहा है ब्लॉग बनाने का, यही एक सोर्स है, यही आपकी बच्चों की रोजी रोटी का जरिया है, तो आपको ऐसा नहीं बोलना चाहिए था। तो हाँ सही बात है, मुझे अम्मी की याद आ रही थी, दिल थोड़ा उदास था, दिल हो रहा था किसी के गले लगूं, किसी के पिटारा अम्मी के नहीं, तेरा एजाज से गले लगने का दिल कर रहा था, लग रहा है।
तो और तेरा है ना इनकम का जरिया है ना ये नहीं है, जिनके इनकम के जरिए रहते हैं ना वो लोग प्रॉपर काम करते हैं, मेहनत करते हैं, तेरी तरह है ना टांगे उठा के सोते नहीं पड़े रहते। तो झूठ तो तू जरा कम बोल, और अम्मी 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 करके अम्मी को ब्लैकमेल करना बंद कर दे। आ रही है अम्मी, टेंशन मत ले, आ रही है। और आप लोगों को मैं ये भी बात कंफर्म कर दूं कि इसकी अम्मी आ रही है, लेकिन इसके तीसरे अब्बू नहीं आ रही। अब वो कब आएंगे कब नहीं आएंगे वो मुझे नहीं पता, लेकिन इसकी अम्मी आ रही है खाली, इसके अब्बू नहीं आ रही है। और यही वजह से ना ये मरे जा रही है, इतने दिन से अम्मी अम्मी कर रही है, जानबूझ के कर रही है, इसको भी पता है कि इसकी माँ आने वाली है। और यही वजह से ना इसने काम वालों को सबको निकाली है, क्योंकि इसकी अम्मा काम वाली है ना, वो पूरे घर का काम कर लेंगी अकेले, उसके लिए नौकरानी की जरूरत नहीं है, कौसर के लिए नौकरानी की जरूरत नहीं है, नौकर की जरूरत सिर्फ और सिर्फ ये हथनी को है। और फिर से बैठ के लोगों को चूरन दे रही है, दिल लगा के काम करेंगे, अच्छे अच्छे व्लॉग बनाऊंगी, अच्छा अच्छा काम करूंगी। तीन साल से यही सुन रहे पिटारा, शुरू शुरू के एक दो महीना ही तूने काम की होंगी, उसके बाद में तेरे को हराम मुंह लग गया है। लोगों लोग तेरे को पचास पचास हजार रुपया भेज रहे अगर, और लोगों ने तेरा मंथली बांध के रखे हैं, तो तेरे को क्या जरूरत है काम करने की। तो ये सारे डायलॉग मारना तो तू बंद ही कर दे। जो काम करने वाले रहते हैं ना, पूरी रूटीन दिखाते हैं सुबह से लेके रात तलक के, तेरी तरह नहीं शाम को आठ बजे सो के उठते हैं और ग्यारह बजे तक के झूठ बोलते हैं। तो ये बातें रहने दे। बाकी इसने बोली कि f.i.a वाले ने बुलाए हैं, मैंने कंप्लेंट की थी तो लोग बुलाते हैं, तो अब मैं जा रही हूँ, उठना पड़ेगा, चलना पड़ेगा, जाना पड़ेगा, ये ऐसे रुकेंगे नहीं तो मैं ही करूँगी। ठीक है, देखते हैं क्या कर लेती है तू। f.i.a वाले ने तेरे को बुला लिए है ना, पिछली बार भी ड्रामा की थी, अम्मा को लेके गई थी f.i.a में, याद है आप लोगों को? बाद में क्या नतीजा निकला, कुछ भी नहीं। तो ये बार भी तू यही कर और डरा। बाकी ये जो तेरी टी सिस्टर है क्या कर रही है, उसको तू बता रही है कि देखो हाँ अब ये चीज में मैं एक्टिव हो गई हूँ, तो आ जाओ मेरे साथ में मिल लो वापिस से, ताकि मैं मेरे सपनों का महल तेरे से फुकट में बनवा सकूं। या पीछे पीछे से वो तेरे साथ में मिली हुई है, वही ये सारा कुछ करवा रही है, क्योंकि तेरे टांगों में इतना तो जोर है नहीं पिटारा कि तू उठ के f.i.a जाएंगी। तेरे को चाहिए किसी ना किसी का सपोर्ट, क्योंकि तू है लंगड़ी लूली। तो या तो फिर वो बंदी है ना पीछे से छुप के इसको सपोर्ट कर रही है, या तो ये उसको दिखाने के लिए ड्रामे कर रही है कि हाँ मैं केस करने को तैयार हूँ, क्योंकि पिछली बार उसका यही था कि ये खुद आती नहीं है, ये खुद नहीं करना चाहती है, तो हम क्या करें। तो ये दो में से एक ड्रामा है, बाकी केस वेस कुछ भी नहीं होगा। इसके खुद के ही सारे नंगी पिक्चर है, वीडियो वो ऐसे निकल निकल के आएंगी और ये खुद ही है ना गालियां खाएंगी। और केस करना है ना पिटारा, जाके वो जहाज पे कर, असगर पे कर, जो चार घंटे गिनवाया था, जो नाजायज बेटी गिनवाया था। यहाँ पे लोगों के ऊपर केस करके ना तेरा कुछ बनने वाला नहीं है, तेरे बाप का खाए नहीं है लोगों ने। जैसे तू हराम खा रही है ना बैठ के, झूठ बोलती है, तो उन लोग सच बताते हैं कि तू कितनी झूठी है, तूने क्या क्या गंदे गंदे कांड किए। बस सच बताने की सजा तू सोचेंगी मैं केस करवा के मुंह बंद करवा दूं, तो ये तो नहीं हो पाएगा पिटारा।
बल्कि केस तो तेरे पे होना चाहिए, पूरा खानदान मिल के करना चाहिए। तू बैठ के लोगों की चारपाई के ऊपर के गुनाह बताती है। देखो क्या लग रहा है, वो सारे वीडियो नहीं है लोगों के पास में, सब वीडियो पड़े हैं। तू टेंशन मत ले, है वो वीडियो जिसमें तू है ना चारपाई के गुनाह बता रही है। तो लोग है ना, जब तू लोगों को बुलाएंगी ना तो लोग वो सारी चीजें लेके आएंगे। उस दिन तू बड़ी बड़ी बातें कर रही थी ना कि मैंने प्रूफ जमा की हूँ, मेरे पास लिंक है, डिलीट करना है कर दो, तो तू भी ना डिलीट करना था, कर दी ना। लेकिन देख ले लोगों के पास में प्रूफ आज भी पड़े है, तेरी वॉइस में तेरे थोबड़े के साथ पड़े है। तो तू बुला तो सही, अब तेरे को आके ना उन लोग सही वाला जवाब देंगे तेरी औकात के हिसाब से। आई बड़ी तू केस करने वाली, पता नहीं तेरे घर में जैसे घुस के किसी ने कुछ कर दिया है। नंगा खानदान तुम्हारा, सब गंदगी लाने वाले तुम लोग खुद केस करोगे रिएक्शन वालों के ऊपर, तुम्हारे बाप का खा के बैठे हैं रिएक्शन वाले। और ये बार है ना पिटारा करके दिखाना, पिछली बार जैसे ड्रामा की थी ना वैसे मत करना, करके दिखाना। ये केस वाला ड्रामा ना ये तेरा पहली बार नहीं है, ये चौथी या पांचवी बार कर रही है तू। याद है ना आप लोगों को जब घोंचू, अ, मेरे ख्याल से दुबई गया हुआ था, हाँ दुबई गया हो- हुआ था, वो टाइम पे भी इसने बताई थी कि मैं डीडी के साथ में f.i.a जा रही हूँ, मैंने केस की हूँ, मुझे बुलाया गया है। चाहिए ना वो क्लिप लगाऊंगी मैं एस रिएक्शन के ऊपर, आप लोग देख लेना। वो केस का भी कुछ नहीं बना। अम्मी के साथ में गई थी वो कुछ नहीं बना। वो कद्दू बीच के साथ में गए थे इसका गोचू, वो केस का कुछ नहीं बना। टी सिस्टर के साथ में मिलके केस करी, वो कुछ नहीं बना। क्या केस करी? अच्छा आप समझ आई, केस के नाम पे फंडिंग चाहिए। पहले टी सिस्टर के थ्रू तू फंडिंग ले रही थी, अब तू खुद केस केस चीख मारे मार मार के लोगों से फंडिंग मांगना चाहती है। अच्छा आप समझ आई तेरे केस की कहानी। जैसे पिछली बार फंडिंग खाई है केस के लिए, वैसे तेरे को केस के लिए फंडिंग चाहिए भिखारन। तो जी मेहरबानी करो, कोई भी केस के नाम पे इसको कोई कुछ भी ना दे। ये सिर्फ और सिर्फ ड्रामे हैं, हर छः महीने में केस का ड्रामा लेकर आती है, फंडिंग लेती है और निकल जाती है, कुछ नहीं करती है ये औरत। चले इस वीडियो को यहीं पे एंड करती हूँ। वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताना। वीडियो पसंद आएंगी तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब भी कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।